Hello everyone, you are watching IAS Simplified और आज हम लोग करने वाले हैं, देखिए एस्से की कॉपी है Tina dabi mam की, जो ऑल इंडिया रैंक वन थी यूपीएससी में, ठीक है ना। उसमें हम लोग एक किसी एस्से को पिक करेंगे और देखेंगे वो कैसे अपने आंसर में परफेक्शन लाई हैं, ठीक है ना। तो let's start with इनका सब्जेक्ट था, ये सब्जेक्ट जो पोर्शन था एस्से का पार्ट है, ठीक है ना। नेम तो आपको पता ही होगा। 2015 में न्यू दिल्ली सेंटर में ये विजन ias की के क्वेश्चन टेस्ट सीरीज को दी हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी डिले के, ठीक है। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन है ये, is unity in diversity overrated in the Indian context. तो क्या यूनिटी इन डाइवर्सिटी का जो कंसेप्ट है हमारे इंडिया में वो बहुत ही ओवररेटेड है हमारे इंडियन कंसेप्ट में, कॉन्टेक्स्ट में? तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर उनके द्वारा जो फ्रेम किया गया वो मैं आपको बताऊंगा, वो किस तरीके से इस क्वेश्चन को मैं अडाप्ट की है खुद को, इनिशिएशन फेज क्या रहा है, फिर बॉडी क्या रही है, कंक्लूजन क्या रहा है, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले इनके इनके आंसर में मैंने एक चीज़ देखा है ना कि ये स्टार्टिंग में इंट्रोड्यूस करती हैं अपने खुद के वर्ड से नहीं, किसी ऑथर, किसी प्रोमिनेंट फिगर, किसी प्रोमिनेंट लीडर्स की किसी बुक की कॉन्टेक्स्ट को यूज़ करती हैं, या फिर खुद के आ, उनके कुछ ना कुछ प्रोमिनेंट डिसीजंस हैं उनको ये कोट करती हैं। जैसे देखिए क्वेश्चन था is unity in diversity overrated in the Indian context. तो ये स्टार्ट कहां से की हैं? ये स्टार्ट की हैं जवाहरलाल नेहरू बताते हैं अपने बुक में डिस्कवरी ऑफ इंडिया में दैट उन्होंने वो क्लेम करते हैं that India as a great civilization existed in spite of all disruptions and obstacles over the centuries because of its unique ability to blend unity in diversity. देखिए ये स्टार्ट कितना बढ़िया है, अगर आप सोचिए, ठीक है। तो देखिए आपको एक चीज़ पता चल रहा होगा यहां से कि जब वो स्टार्ट की ना तो उनका ये मानना था कि स्टार्टिंग में एक ऐसे पर्सनालिटी की वर्ड रखो ना जिससे बहुत सारे लोग एग्री करते हैं, ठीक है ना, एक हाईलाइट हो जिससे ये पता चले कि हाँ इनके पास कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा विविड इंफॉर्मेशन हैं, समझ रहे हो आप। देखो जवाहरलाल नेहरू के कॉन्टेक्स्ट को उन्होंने यूज़ किया और उनके जो उनकी जो आइडिया थी वाइल सेक्युलरिज्म की, वाइल इंडियन इंटीग्रिटी की, साथ में ही इंडिया की जो यूनिवर्स यूनिटी इन डाइवर्सिटी की जो ब्लेंडिंग थी ना, एबिलिटी, ब्लेंडिंग एबिलिटी, उसको इन्होंने सामने लाके रख दिया, ठीक है, आप देख सकते हो, ठीक है। इससे इतना तो क्लियर हो गया ना कि अब जो जो भी कॉपी चेक कर रहा है उसको ये पता चल गया अच्छा हाँ इनका जो कॉन्टेक्स्ट था ना वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। <clears throat> अब देखिए आगे चलते हैं। अब इसी तरीके से उन्होंने एक और बुक को मेंशन किया है, ठीक है, जिसमें बुक का नाम है द आइडिया ऑफ इंडिया, ठीक है ना।
जिसमें बताया गया है कि इंडिया जो है ना वो जिन जिसमें एक रिमार्क है कि इंडिया का जो सर्वाइवल है ना वो आइडिया ऑफ इंटीग्रिटी, तो इंडिया की जो इंटीग्रिटी है ना, जो सर्वाइवल अब तक का जो सर्वाइवल रहा है ना, वो सिर्फ और सिर्फ इसी आइडिया की वजह से रहा है कि इंडिया में यूनिटी इन डाइवर्सिटी है, ठीक है ना। तो इसीलिए तो यूनिटी इन डाइवर्सिटी का ही एक एग्जाम्पल है ना कि इंडिया जो इंडियंस जो थे, इंडियन के प्रोमिनेंट फिगर्स जो थे, वो अपोज किए थे आइडिया ऑफ पाकिस्तान को, ठीक है ना। आइडिया ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान बना ही था रिलीजियस बेसिस पे, तो उसी यूनिटी इन डाइवर्सिटी को के ही एग्जाम्पल को सेट करने के लिए इंडिया में उसकी अपोज की गई थी। देखिए कितना बेहतरीन लिखा गया यहाँ पे, है ना। अब इससे तो उनको कॉन्टेक्स्ट मिल गया ना। अब, अब जो कॉपी चेक कर रहे होंगे उनको पता चल गया ना कि ये where she is heading towards, हाँ, तो यहाँ पता चल गया ना कि वो कहाँ जा रही हैं ये आंसर को लेके। इसके बाद ही एक इमेज फॉर्मेशन हो हो गया, समझ, समझ रहे हो, इमेज फॉर्मेशन, जिनसे जो कॉपी चेक करेंगे उनको आइडिया लग गया कि हाँ she is going somewhere where I want to see, ठीक है ना। उसके बाद देखिए, उसके बाद उन्होंने स्टार्ट किया, indeed it is the idea of unity in diversity which has kept our multicultural, multi ethnic, multilingual and multi religious nation tied together. देखिए एक वर्ड होता है ना रिंगिंग वर्ड्स, जो वर्ड रिंग करते हैं आपके ईयर्स में, जो बार बार रिपीटेटिव नेचर के होते हैं और एक तरीके से देखेंगे ना जैम सेट हो गया, जैसे multicultural, multi ethnic, multilingual, multi religious nation tied together. ये कितना वर्ड कितना वो लग रहा है ना, एक्साइटिंग वर्ड लग रहा है, ठीक है ना। तो दो फ्रेम दी इन्होंने, बताया कि इनके द्वारा ये कहा गया जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, उसके बाद उनके बुक्स किसी एक और सुनील खिलानी जी थे, उनके आइडिया ऑफ इंडिया से कुछ कॉन्टेक्स्ट उठाई है, ठीक है। उसके बाद ये अब बता रही हैं कि क्यों हमारे कंट्री में एक साथ सारे के सारे लोग बंधे पड़े हैं, आपस में अच्छा रिले-, अच्छे रिलेशनशिप को बिल्डअप कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये बता रही हैं कि आखिर क्यों ये आइडिया जो है वो ओवररेटेड नहीं है हमारे कंट्री में, ठीक है ना। ये अब देखिए एक, एक चीज़ और मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ये कुछ चाहती है ना कि जो कॉपी चेक कर रहे हैं वो ये इस चीज़ को जरूर फोकस करें, तो वो देखिए उस चीज़ को अंडरलाइन कर दिए। तो आप देखिए जहां भी उनको ये शो करना है ना कि you need to read this point, तो वहां पे उन्होंने अंडरलाइन कर दिया है, ठीक है ना। Multi religious society, existence in independent on it, देखिए यहाँ पे nation tied together and can not be considered overrated when the nation very existence is dependent on it. मतलब ये अपने पॉइंट ऑफ व्यू को रख दी हैं कि अगर हमें यूनिटी इन डाइवर्सिटी क्यों जरूरत है हमारे कंट्री में, उसकी पॉइंट को, ठीक है ना।
अब देखिए उनका एक कंक्लूडिव, अब जो देखो बॉडी सेट करना है तो कुछ हर चीज़ तो आप पॉजिटिवली नहीं लेके आगे बढ़ सकते हो। तो देखो उन्होंने क्या मेंशन किया है, it is true that time and again, time and again the Indian nation has been confronted with disrupting and disintegrating forces, ठीक है ना। बताइए कि देखिए, अब देखिए सोशल इश्यूज तो हैं ही हमारे कंट्री में, बहुत सारे डिसरप्टिंग फोर्सेस तो हैं ही, तो उनको भी ये एक्सेप्ट करके मेंशन कर रही हैं यहाँ पे। और लेकिन उसके बाद इनका ये पॉइंट कहना है ना कि आखिर बहुत सारे कन्फ्रंटेशन है, डिसरप्शन है, डिसइंटीग्रेटिंग, अ, एलिमेंट्स हैं हमारे कंट्री में, इवन दो इंडियन नेशन जो है ना, देखिए कितना ब्यूटीफुली फ्रेम्ड है, Indian nation has managed to tide over them by its unique way to accommodating diversity. तो ये अपने इस पॉइंट से नहीं हट रही हैं कि diversity, why diversity was very much pin point and why diversity was very much hooked up, uh, concept in our India, ठीक है ना। देखिए कितना ब्यूटीफुली क्राफ्टेड आंसर है, ठीक है। अब चलिए देखिए बता दी, उसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट में इनका कहना है the idea of unity and diversity has rested on the nation of secularism, ठीक है ना, notion of secularism, Indian brand of secularism. So she stated that the idea of Indian, Indian brand of secularism, idea of Indian brand of secularism believes in religious harmony, believes in religious harmony और सर्वधर्म संभव। देखिए कितना बेहतरीन पॉइंट यूज किए हैं, सर्वधर्म संभव, ठीक है ना। Therefore our constitution guarantees fundamental rights to freedom of conscience. एक चीज और देखिएगा आप यहाँ पे, उनसे एक, एक पॉइंट गलत हुआ ना तो उसको सिर्फ एक बार स्ट्राइक किए हैं इस तरीके से, याद रखिएगा बार बार आपको इस तरीके से स्ट्राइक नहीं करना, ऐसे स्ट्राइक नहीं करना, ठीक है ना। This shows your, uh, ability to handle the stress, ठीक है ना। बस एक लाइन ऐसे स्ट्राइक करके छोड़ दी है, ध्यान रखिएगा मेंस राइटिंग में आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है, ठीक है ना। So our constitution guarantees fundamental rights to freedom of conscience along with the rights to freely profess, practice and propagate one's religion. ये तो ऑब्वियसली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिखा है, ठीक है। To protect minority religion from the from the domination of majority. हमेशा याद रखिएगा हमारे इंडिया में माइनॉरिटी को काफ़ी प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट किया जाता है, ठीक है ना। माइनॉरिटीज़ के लिए different different rules, regulations, different different reservations को इंपोज किया गया है, को डाला गया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। अब देखिए the constitution, हालाँकि देखिए वो लिखी है ना dominations of majority Hindu religion, तो यहाँ पे ये वो इस चीज़ को वो कर सकती थी, लेकिन ठीक है obviously. The constitution has guaranteed several safeguard, article 29 and 30 of the Indian, Indian constitution guaranteed special cultural and educational rights to minorities. देखिए यहाँ पे उन्होंने अपने Polity का यूज किया, आर्टिकल मेंशन कर दिया, इससे ये पता चलता है कि शी हैज इंफॉर्मेशन, ठीक है ना, information in context of this question. तो इंफॉर्मेशन के लिए आपको फैक्ट्स, आर्टिकल्स, जजमेंट्स याद रखने होंगे, ठीक है ना। चलिए अब देखिए क्या कहती हैं, apart from this the Indian state has established the National Commission for Minorities. अब देखिए, अब देखिए क्या उन्होंने नेशनल कमीशन ऑफ माइनॉरिटीज, जो भी बोर्ड्स, बॉडीज, ऑर्गेनाइजेशन बना है इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ क्वेश्चंस, उसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज बना है, ठीक है ना। The Indian state has also allowed different cultural to continue with their personal laws till the consensus is achieved on a uniform civil code. तो अभी यूसीसी की बात चल रही है, ठीक है ना। यूसीसी से पहले आप लोग अपने पर्सनल कुछ लॉज भी बना सकते हो, जैसे शरीयत, शरीयत तो नहीं, सॉरी शरीयत नहीं, जैसे सेटअप ऑफ, अगर कोई जैसे ट्रिपल तलाक वाली लॉ थी, फिर मैरिज का अलग इशूज था, तो ये सब याद रखिएगा, ठीक है। However secularism in India is increasingly being threatened by communal incidents. अब देखिए, अब वो बता रही हैं, वो एक्सेप्ट कर रही हैं कि हाँ अभी के टाइम में कुछ ऐसा हो रहा है जो इंडिया में सेकुलरिज्म पे थोड़ा सा रिस्क है, थ्रेटेंड है, ठीक है ना। और देखिए थ्रेटेंड को वो अंडरलाइन की है, मतलब वो ये बताना चाह रही है कि वो डिसएग्री नहीं करती हैं इस पॉइंट से, ठीक है ना। तो कुछ कम्युनल इंसिडेंट्स भी हुए, ठीक है ना, जैसे बाबरी मस्जिद डेमोलिशंस, इनको इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है, एंटी सिख राइट्स, ठीक है ना। फिर जो देखिए आपके टाइम में भी जो रिसेंट के वो हो रहे हैं ना कम्युनल जो भी इशूज हैं, आप उसको मेंशन कर सकते हो, ठीक है। ये उनका रिसेंट का इशूज था, ठीक है। अब देखिए कह रही है it is due to the strong secular general perception that India has been able to move beyond these incidents even more united. अब देखिए ये बता रही हैं कि देखिए ऐसा कुछ हुआ हमारे कंट्री में, मुजफ्फरनगर का जो दंगा हुआ था, ठीक है ना, लेकिन फिर भी इससे इंडिया कोप अप किया, सिर्फ उसकी एक ही वजह थी कि वो आपस में यूनाइटेड हैं। लास्ट टिल लास्ट वो पॉजिटिव डायरेक्शन में अपने आंसर को मूव कर रही हैं कि ठीक है कम्युनल इशूज हुए हैं, कम्युनल इंसिडेंट्स बहुत सारे ऐसे हुए हैं जैसे बाबरी मस्जिद डोमिलेशंस, डिमोलिशंस, एंटी सिख राइट्स, ठीक है ना, और मुजफ्फरनगर का जो राइट्स हुआ था, लेकिन उसको फिर भी ओवरटेक किया गया किस वजह से, क्योंकि हमारे कंट्री में डाइवर्सिटी है और साथ में यूनिटी भी है, यूनाइटेड है आपस में, इसलिए। तो देखिए उनका जो आंसर है ना वो एक पॉजिटिव एस्पेक्ट में निकल के आ रहा है, इस बात का भी हमें ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए, देखिए being a multicultural and multilinguistic society, India remaining true to its idea of unity and diversity took enough measures to prevent any major cultural clash. तो इंडिया क्या क्या मेजर्स लेते हैं कल्चरल क्लैश को करने के लिए, मतलब कल्चरल क्लैश को रोकने के लिए, तो वो भी बताइए। जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल दिए 1956 में, इट क्रिएटेड स्टेट्स एंड, देखिए अब कौन सी, अब कल्चरल क्लैश को या फिर राइट्स को रोकने के लिए तो क्या लाया गया है, तो लिंग्विस्टिक बेसिस, स्टेट्स को लिंग्विस्टिक बेसिस पे लाया गया। इससे क्या होगा, आपस में कल्चरली अगर लोग, अगर एक तरीके के लोग एक कल्चर में रह रहे हैं ना, तो क्लैश कम होगी। तो देखिए लिंग्विस्टिक जो बेसिस था ना उसको वो, वो एक, अ, बहुत बड़ा चेंज था, ठीक है ना। लेकिन इंडिया उसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहता था, लेकिन जब इंडिया एक्सेप्ट किया है तो इन्होंने अपने, इन्होंने अपने, अ, राइटिंग में उसको कंप्लीट एक पॉजिटिव वे में दिखा दिया है कि जो लिंग्विस्टिक बेसिस पे जो इंडिया में चेंज हुआ ना, इंडिया में स्टेट्स बने, जैसे Andhra Pradesh was the first state to be demarcated as linguistic basis, तो उसको ये पॉजिटिव व्यू में दिखा दी है कि देखिए ये भी एक वजह है जहाँ पे कम्युनल और कल्चरल क्लैश कम होने का रीज़न, ठीक है ना, जिससे हम लोग, अ, पीपल के राइट को रिस्पेक्ट करते हैं, प्रिजर्व करते हैं और प्रमोट करते हैं रिलीजन, कल्चरल एंड लैंग्वेज को, ठीक है ना। कॉन्ट्रास्टिंग एग्जाम्पल, अब देखिए कुछ एग्जाम्पल्स को ये कॉन्ट्रास्ट कर रहे हैं, can be drawn from Pakistan and Sri Lanka. Pakistan is approach of suppressing Bengali culture and language in East Pakistan. देखिए बांग्लादेश की बात हो रही है, बांग्लादेश में जो हिंदूज थे उनको सप्रेस किया गया। पाकिस्तान में जब पाकिस्तान बन रही थी तो लगभग 10 से 15% हिंदूज थे, बट अभी हार्डली 2% हिंदूज हैं। तो वहाँ पे कल्चरल माइग्रेशन या फिर कल्चरल सेपरेशन हुआ, रिलीजियस सेपरेशन हुआ, वो ये बताने की कोशिश कर रही हैं, ठीक है ना। बट हमारे कंट्री में ऐसा नहीं है, ठीक है ना। तो आपको ध्यान रखना, देखिए एग्जाम्पल दिए हैं 1971 बांग्लादेश का कंडीशन, श्रीलंका का कंडीशन और पाकिस्तान का कंडीशन, ठीक है ना। सिन्हालीज कल्चर एक एग्जाम्पल सेट की है कि श्रीलंका में फेल कर गया विद रिस्पेक्ट टू तमिलियंस, तो सिन्हालीज और तमिलियंस का जो क्लैश चलते रहता है उसके लिए वहां पे वो भी उन्होंने मेंशन किया है, ठीक है। अब देखिए आखिरी में वो बता रही है, being a multi ethnic and multi racist nation, India has been conscious of the different lifestyles and food habits of its people, ठीक है ना। India therefore has respected and promoted different lifestyles cultures. हालांकि देखिए अभी का केस कुछ और है, यहाँ पे फूड पे वो बीफ पे बैन, ये बैन, वो बैन का चल रहा है, ठीक है ना। तो आपको फिर भी ये सब चीज़ पॉइंट मेंशन करना होगा कि कैसे हम लोग यूनिटी को मेंटेन करके रखना है। हमारा मेन आंसर होना चाहिए पॉजिटिव वे में, कभी भी आंसर निगेटिव वे में नहीं ले जाना है, ठीक है ना। हमेशा दिखाना है कि हाँ कुछ होप है, कुछ पॉजिटिवनेस है। तो India therefore has respected and promoted different lifestyle cultures to the of the tribals people living in the north east region और even the cultural differences of north east India and the south. देखिए अब तो इन्होंने ये रिलीजियस बेसिस पे बताया ही, साथ में जियोग्राफिकल एस्पेक्ट पे भी ये बताना चाह रही हैं कि कैसे हमारे देश में जियोग्राफिकल जो डिफरेंसेस है ना, जैसे नॉर्थ ईस्ट के लोग किसी अलग तरीके का वेशभूषा, अलग तरीके का खाने पीने का कल्चर अलग, साउथ इंडिया का कल्चर अलग, नॉर्थ इंडिया कल्चर अलग, तो वो आपस में कैसे एक तरीके से टाइड अप है। तो इसके लिए जो नेहरू जी की एक पॉलिसी थी ना, ट्राइबल पंच पंचशील, पंचशील, पंचशील पॉलिसी, उनको उन्होंने बहुत बताया है रिजेक्ट करके, उनको उन्होंने मेंशन किया है, जो कि शुरू में तो स्टार्टिंग में वो फिट नहीं बैठ रहा था, लेकिन बाद में धीरे धीरे देखा गया ना वो साइकोलॉजिकली फिट बैठ गया, ठीक है। अब देखिए मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, तो आप आइडिया लगा सकते हो। इस पीडीएफ को मैं अपने Telegram channel IAS PCS simplified पे डाल दूंगा, IAS PCS simplified पे। आप एक हैबिट बनाओ इसको पढ़ने की, ठीक है ना। हैबिट बनाओगे तो आपको काफी ज्यादा हेल्पफुल, हेल्पफुल होगा ये, ठीक है ना।
अब देखिए फाइनल में उनका कंक्लूजन मैं पढ़ देता हूँ कि आप इसको एक बार गो थ्रू कर लेना। देखिए कह रहा है कि hence the idea of unity and diversity is not overrated. इनके अकॉर्डिंग ये ओवररेटेड नहीं है in the Indian context. It has, अब इनके क्यों नहीं है, क्योंकि it has enabled the Indian nations to not only survive but set an example for the world. याद रखिएगा, apart from the failures, apart from the very disrupting disruptionness that India has faced, but India has shown some of the some of the great example of multiculturalism, multi-religiousism, multi-bonding, ठीक है ना। पूरे वर्ल्ड में सबसे डिफरेंस शो करता है, ठीक है ना। तो ये बताता है कि कैसे इंडिया का जो इंडिया में जो है ना वो idea of unity and diversity जो है वो ओवररेटेड नहीं है। फाइनली इन्होंने ये कह दिया, ठीक है ना। चलिए, तो दिस इज ऑल अबाउट ये Tina dabi mam की पेपर थी। आप एक दो पेज मैंने छोड़ दिया है बीच के, आप उसको पढ़ सकते हो। मैं इस पीडीएफ को डाल दूंगा अपने Telegram channel पे, IAS PCS Simplified पे। इस तरीके के एनालिसिस में और भी बहुत सारे लाऊंगा, अगर आपको लगता है कि और ज़रूरी है तो आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हो, ठीक है ना। This is all about is unity in diversity is overrated in India by Tina Dabi ma'am, UPSC all India rank 1, ठीक है। Thank you.